नमस्कार, UNKIKALAMMERIAAWAJ में आप सभी का स्वागत है। आइए सुनते हैं कहानी पगला गई है भगवती, जिसे लिखा है मैत्रेयी पुष्पा जी ने। काम से उचट कर भागो की निगाह हवेली पर पड़ती है तो अपनी ही गली अनपहचान सी मालूम होती है। रेत भरी डगर पर दुधिया रोशनी की नदी बह निकली हो जैसे। कौन कहेगा कि यह हवेली जर्जर होकर चरमरा रही है, या ढुरऊ बखरी फूट जाने के कारण इसकी पौर में भैंस बंधने लगी है। आज की तो रंगत ही अलग है जिज्जी के घर की। जिज्जी भाई बहनों में सबसे बड़ी संतान थी और भागो सबसे छोटी। जिज्जी का ब्याह यहाँ महुआपुर में हुआ होगा माधो सिंह के साथ, पर भागो को अपने ब्याह की तो याद ही नहीं। अपने गांव की कोई झाई परछाई भी मन में नहीं उतरती। एक दिन जिज्जी जोर से रो उठी तो वह गिट्टे खेलते से भागी थी। जड़ मूरख सी निरखती रही बहन को। पड़ोस की औरतें जिज्जी को चुपाने में लगी थीं। काहे को रोती ठकुराइन, करम की हेटी हती अभागिन, सो कछु देवखो नहीं बदो हतो। इतेक लंबी जिंदगी, फिर अपनी जात बिरादरी में दूसरे ब्याह की रस्म रीत। आंसू काढ़ जन्मजली, आंसू काढ़, आदमी नहीं रहो और ते अजबक सी हेर रही। किसी जनाने हाथ ने उसके सिर पर थप्पड़ दे मारा। वह सारे दिन कोठे में छिपी बैठी रही। फिर समय के अंतराल ने बता दिया कि वह विधवा हो गई। तब से आज तक उसका तन, उसका मन, संपूर्ण अस्तित्व विधवा है। होश, उमंग, पहनना ओढ़ना, सजना संवरना उसके लिए वर्जित है। औरतें उसे सगुन सात मंगल कार्यों से बचाती हैं। सुबह सवेरे उसका किसी के आगे पड़ जाना अशुभ है। यह बात भागो जानती है। वह स्वयं भी देख बच कर निकलती है। अठैन कर देने से सामने वाले के साथ उसका अपना मन भी दुखी हो जाता है। सदैव जी जान लगाकर जीजी के काम करती रही। जीजा के हुक्म पर दौड़ती रही। आम जामुन तोड़ते बहनोतों को गोद खिलाते उम्र उतरने को हो आई है। आज शोभा देखने लायक है। लोग क्या जानते नहीं कि माधो सिंह की हवेली भले ही मिट्टी और कंकरिया ईंटों की बनी हो, मगर पुरानी चाल की राजसी गरिमा से खड़ी है। इन दिनों तो रंग रोगन पुतवा दिया है।
सो नई लगदग से जगर मगर है। जब से गाँव में बिजली आई है, शादी ब्याहों की रंगत ही बदल गई है। पहले की तरह नहीं हंडा, मूड़ पर धर के चलो तो कहो बीच रास्ते में ही गुप गुप करके बुझ जाए। दिखैया, सुनैया, दूल्हा, पालकी, सब वहीं के वहीं थिर। भले ही करंट सिंचाई के लिए ना मिले, देर सवेर मिले, पर ब्याह के समय तो कहकर रखना पड़ता है। किसी प्रकार अवसर की शोभा बनी रहे। ब्याह के खर्च में से ही सौ पचास काट कर ऑपरेटर के हाथ पे धर दो, पंगत जिमा दो, बस। सजावट भी कम नहीं करवाई जिज्जा ने। आतिशबाजी चले न चले, यह रंग बिरंगे लट्टुओं पर थिरकती चमकीनी फुरहरी किसी आतिशबाजी से कम है क्या? चारों ओर अनार से छूट रहे हैं, आँखों के सम्मुख बिखरते हुए चमकीले छींटे। भागों की आँखें जगमगाने लगी। आज अनुसुईया होती तो देखती कि भाई के ब्याह पर उसका घर द्वार कैसा। अनुसुईया का ध्यान आते ही भागों का मन बुझने लगा। कलेजे में हुक उमड़ आई। हाथ में पकड़ा हल्दी का बेला गिरने गिरने को हो आया। इतने में जिज्जी आ गई। भागो, तुम्हें दस जांगा देख ही आए, रुआसियों में बैठे काहे बैठी इते? कपड़ा उन्ना बदल डारो, ऐसी ही गत बनाए रहेगी, पई पाहुनों के आगे सिरिन। जिज्जी को याद नहीं आ रही अनुसुईया। अब जिज्जी से क्या कहें कि उन्ना कपड़ा देखे या कुटान पिसान करवाए। तुमने तो कह दई कि मठोले की जनी को टेर के करा लो काम, पर वो आबे तब न। अब पहले की सी बात रही है कहाँ। वह चमरौटा के गिनकर दस चक्कर लगा आई है, तब कहीं जाकर इतने में तो वह खुद ही फटक डालती गेहूँ और आ गई। यही क्या कम है, जिज्जी को संतोष हो गया। अजब बहस बाँध रखी है, इन्हें बुलाने की जिद है और उन्हें पैज पड़ गई है ना आने की। आपसी अहं की बात ही कहो, प्यार प्रीत का बुलाना चलाना हो तो आदमी सिर के बल चलाए। अब जीजा तो अपनी ठकुराइस गांठे फिरते हैं। मठोले की जनी बुरी थोड़े ही है, बात करो तो रस भरी गगरी सी छलकती है, सौ सौ बेर पांव पड़ती है, दुख तकलीफ में जान प्राण से हाजिर। जो कुत्ता कुकरा की तरह दुत्कारोगे तो फिर अपनी इज्जत आबरू तो सबे प्यारी है।
जिज्जी की बात पर वह खड़ी हो गई। अपनी हल्दी मसाले लगी धोती को झाड़ा और ठीक से पटली बिठाने लगी। कपड़े बदलने का मन था ही नहीं, फिर भी ट्रंक खोला, धोतियाँ उलटती पुलटती रही। जे तो अनुसुईया ने पहरी थी केशकली की बारात के दिन, नई की नई धरी है, बस एक बार ही पहरी। और जे जे स्योरा पहाड़ के मेला में पहर गई थी। जाने किसकी नज़र लगी कि मोड़ी भट्ठिन बुखार में तपत आई। जा सुपेद धुतिया, कैसी लगत हती पहर के। मीराबाई, जोगिन, बस तनपुरिया हाथ में लेवे की देर हती। उसने ट्रंक बंद कर दिया। देर तक वहीं धरती खरोचती रही। क्या करे मनिक? मन कुंद हो तो पहनना ओढ़ना रुचता है भला। होश हुलुस, सोख मौज सब मन के खेल हैं। उमंग उछाह सुख दुख, जवानी बुढ़ापा, मन के भीतर उठती सोच की लकीरें ही तो हैं। अनुकूल पड़े तो बूढ़े शरीर में भी पंख लगा दे और विपरीत पड़े तो गद्दर जवानी भी रोगनी सी घिसटे। आज के दिन होती ना अनुसुईया तो उर्र फुर्र उड़ती फिरती। अब तक तो गाँव के दस चक्कर मार आती। मठोले की जनी तो क्या पूरे चमरौटा और कछियाने को बुला लाती। अपने नरेश भैया के ब्याह की होश में बिला पपरिया बांट आती। भाभी के रूप स्वरूप की गाथा कहती डोलती। कितनी बार तो उसी से झगड़ लेती कि अम्मा, नाइन बुलाओ, उपटन लगवा कर नहाना है। मेहंदी बिंदी का सवाल अलग, फिर चुरेलिन बुलाओ, चूड़ियाँ पहननी है। दर्जी काका की देहरी खूंद आती दसियों बार, चोली घाघरे में बीसियों खोट निकाल कर रख देती। यहाँ से ऊँचा, वहाँ से छोटा, कद की लंबी थी, सो चार की जगह पाँच गज कपड़ा लगता था घाघरे में। जब तक ठीक ना होता बड़बड़ाती रहती, फिटिंग ठीक नहीं है अम्मा। भागों के समक्ष इस बेवक्त अनचाहे चित्र क्यों भरने लगे? ये यादें क्या इस विवाह की वेला में उमड़ने को थीं? अनुसुईया पैदा हुई थी जिज्जी की पांचवी संतान। पहले चार लड़के थे। वह सतमासी जन्म पड़ी, रोई, कुलबुलाई। महतारानी ने बड़ी निश्चिंता से एक कोने में तसले समेत धर दी। मोड़ी जन्मी है, मरी भई, द्वार खबर कर दो।
चल अच्छी, ना जाने किसका जनाना स्वर था। भागो तलसे के पास जा बैठी। नवजात शिशु पर निगाहें अटकाए देर तक देखती रही। लगा कि सांस चल रही है। चिड़िया के हाल भय बच्चे किसी कमज़ोर नन्ही गर्दन के ठीक पास आँखें गड़ा दी। लगा कि अंडी भर जगह में हरकत हो रही है। ऊपर नीचे गिरती धुक धुक। भागो उछल पड़ी, दौड़कर जिज्जी की खटिया के पास आ गई। जिज्जी, ओ जिज्जी, मरी नहीं है बिटिया, तैरो कॉल, जिंदी है। फिकवा ना दियो। जननी ने बहन की आवाज़ पर आँखें खोली और उदास हो गई। मानो बेटी खत्म हो जाने से मिली विश्रांति में किसी ने खलल डाला हो। अब भागो, ते ही पाल ले, जा मोड़ी को। दाई ने कठोरता से कहकर बित्ते भर की कमज़ोर काया को उसकी गोद में डाल दिया। भागो क्या जाने, उसे तो बिटिया सपने में सोचा हुआ वरदान लगी। बाहों में सहेज ली, रुई के फाहे को गुड़ के घोल में डुबो डुबो कर बच्ची को चटाती रही। उसके बाद बकरी का दूध, गाय का दूध, माँ की रिक्तता पाटने का सामर्थ्य भर उपक्रम करती रही। बच्ची जब कभी गाय बकरी के दूध से बीमार होने लगती तो भागो जिज्जी से विनती करती, जिज्जी, पिवा दो दूध। हाँ हाँ जिज्जी, बिटिया भूख से तलफ रही, पिवा दो तनक। भागो को गीता के मंत्रे का ज्ञान भले न हो, साधना उपासना का मरम उसकी भदेश बुद्धि से बाहर की चीज़ है और ना उसे रामायण की चौपाइयाँ ही याद हैं। लेकिन उसने सती अनुसुईया, सावित्री, नल दमयंती, मदालसा की कथाएँ सुनी हैं। आख्यानों में अटूट श्रद्धा है। इसी कारण वह बिना नागा मंदिर जाती है। अनुसुईया नाम उसे बहुत भाया। बिटिया का नाम अनुसुईया रख दिया। अप्रसूता कोख में ममता का अथाह सागर लहराने लगा। जीवन की एकांगी छाया में वह अनुसुईया को समेट कर कुनबा कुटुंब वाली हो गई। एक जीव से सारा संसार ऐसा भरा पूरा। भागों को लगता कि उंगली पकड़कर बिटिया उसे अलौकिक ब्रह्मांड में उतार लाई है। और दिन, महीने, साल सरकते सरकते अनुसुईया नाजुक बेल सी बढ़ने लगी, फूलों सी महकने लगी। वह सराबोर हुई बेटी पर निछावर हुई जाती। वही क्या, पूरा मोहल्ला, गाँव गमकता, जैसे कच्चे आम फलने की ऋतु आ गई हो। गोरी कचनार सी बेटी के लंबे बाल देखकर ठकुराइन सिहा उठती।
भागो ते जानत हती कि ऐसी सुगढ़ निकरा है मुड़ी। नज़र न लगाइयो जिज्जी, तुम्हारी आंखन में नॉन राई। घर में भागो के वैधव्य की चर्चा होती, अनुसुईया की जन्म कथा कही जाती, मगर अनुसुईया सबसे निष्प्रभाव हुई बेटी बनकर उसी की गोद में पड़ी रहती। मौसी, ओ मौसी, आटे बेसन मसालों में ही लिपटी बैठी रहेगी या? क्यों पागल हुई इन सब में समय नष्ट कर रही हो? नरेश हंसता है। भागो की तंद्रा टूटी। अरे, वह तो यहीं बैठी रह गई। मौसी, पहले कहती तो तुम्हें इतना काम ना करना पड़ता। शहर से थैलियों में बंद आटा, पैकेटों में बंद मसाले, बेसन सब आ जाता। तुम्हारे सारे झंझट खत्म। अब नरेश को कौन समझाए कि भैया पाँच गाँव का न्योता है। दोपहर से आधी रात तक बीसियों पंगत बिठानी पड़ेगी। तुम्हारे थैली पैकेट कितनी देर चलेंगे यहाँ? ब्याह कारज ही द्वार पर लोग मुँह जुठारते हैं। वैसे कौन आता है किसी के घर खाने के लिए? सब अपनी नोन रोटी पर हिम्मत रखते हैं। नरेश, तुम्हारी दुल्हन आबे तो खरीदवा दियो। जे अठाक छटाक भरे मसाले के पैकेट और सेर आध सेर की थैली चून की। भैया, भागो कोई जिंदगानी तो जई काम के सहारे गुजरी है। नरेश का ब्याह क्या, बस दावत समझो। ब्याह तो कहता है कि कोरट कचहरी में हो गया। वह तो बड़े असमंजस में पड़ी है कि यह लड़का बारात लेकर किसके दरवाजे गया होगा, टीका किसने किया होगा, पाँव पखराई कैसे हुई होगी और कलेऊ में नेग के लिए किससे झगड़ा होगा, वकील जज्जों से। पर जीजा कहते हैं कि नरेश का ब्याह हो गया। शहर के ब्याह ऐसे ही होते हैं, कागज़ पर दस्तखत करके। जिज्जी भी कैसी हैं जो अंधी की तरह जीजा की बात मान गई। तिरवेनिया तो ऐन जिज्जी के सामने बता रही थी कि वह अपने डॉक्टर देवर के यहाँ ब्याह में शहर गई थी। कहती थी कि ऐसा रौनकदार ब्याह तो उसने अपनी ज़िंदगी में नहीं देखा। बैंड वाले खुद ऐसे सजे कि उसने सामने दूल्हा फीका लगने लगा। उसने तो ऐसा खाना कभी नहीं खाया। गिनने पर आई तो गिनती नहीं कर सकी। छप्पन भोगों से भी ज़्यादा रही होंगी खाने की चीज़ें। फिर जितनी मर्ज़ी हो उतना लो। यहाँ की तरह नहीं कि लड्डू वाला एक बार पंगत के सामने फिर गया, सो फिर गया। फिर बीस टेर मारते रहो, मजाल है कि दर्शन दे जाए। पर शहर के लोग खाते ही कितना है, बस चिरैया की तरह एक दो चोंच। फिर जीजा नरेश कहते हैं कि शहर के ब्याह कोरट में।
खैर, अब ब्याह वहाँ हुआ है तो हुआ है, कौन जिरह करे। पर जीजा ने तो पंडित के सामने अग्नि के समक्ष उसके फेरे डालने की ज़रूरत ही नहीं समझी। जिज्जी इस बात पर खूब झगड़ी थी कि अब गाँव में वे क्या मुँह दिखाएँगी। कुनबा खानदान, पूरा पड़ोस के बुलौआ चलौआ तो उन्हें ही निभाने पड़ते हैं। सभी के उत्तर उन्हें ही देने पड़ेंगे। अब माधो सिंह की मूछ पकड़ तो कोई पूछेगा नहीं। जीजी ने बहुत रार मचाई तो जीजा ने फटकार डाली, मूरख हो तुम, बखत के संग बदलबो सीखो। नहीं तो कल के दिना लड़का बुढ़ापे पे ठोकर मार जाए है, अकेली बैठी बिसूरत रहियो। हाओ, अब तुम्हें ज़रूर बहंगी में बैठार के तीरथ करा ले है। ना करावे तीरथ, ना बैठा रहे बहंगी, इज़्ज़त आबरू तो राखी है। माधो सिंह के खानदान की शान शौकत और बंस बेल तो जई से रहे, अपनी हट पकड़े रहे, दुश्मनाई बाँध ले, जा कहाँ की अकलमंदी भई। भागो ने सब सुना, बड़ी अकल है जीजा में। भागो, ओ भागो, अरे बाहर सिरकारी अहलकार आ गए, नाते रिश्तेदार जुड़ गए, और तैं इथे कोठा में जा बैठी, का करई तै शरबत पहुंचाव दो बाहर। जीजे की आवाज़ पर जैसे वह सोते से जागी हो, बाल्टी और स्टील का जग उठा लाई, यंत्रवत शरबत घोलने लगी। भागो ने उझज कर देखा, बाहर की बैठक में बहू सज रही है। जीजा ने खास प्रबंध किया है, कह रहे थे कि शहर की बेटी है, कुछ दुख तकलीफ़ ना हो। सजाने वाली भी बहू के संग शहर से आई है। बहू साड़ी कपड़ा श्रृंगार पटार अपने संग लाई है। गहने जिज्जी ने दिए हैं। जिज्जी खड़ी खड़ी बता तो रही हैं कि दस्ताने का पेच कैसे लगेगा, बेल चूड़ी कैसे पहनी जाएगी और तिदाना गले से चिपकाकर पहना जाता है। करधनी की कील आधे ठप्पे से जुड़ेगी। बहू उत्फुल्ल है, वह गाँव के गहनों को कैसे निरख रही है, हाथ में उछाल उछाल कर तोल रही है। ओ गॉड, सो हैवी, ऐसे भारी मेरी तो कलाई ही मुड़ जाएगी, पाँव छिल जाएँगे। माधो जीजा सुनहरी अचकन और चूड़ीदार पजामा पहने भीतर आए। कनखी से बहू के कमरे की ओर झाँक गए।
निछावर हुए जाते हैं। होठों में असीसें भरी हैं। कितने खुश हैं जीजा। जीजी से कहते हुए निकल गए हैं। देख लो, अब कोई जय नहीं कह सकता कि माधव सिंह के बेटे ने ब्याह की बात बाप से विरोध काहे करो। सबके मुँह बंद हो जाए हैं। चंदा की उजियारी लेके आओ है नरेश। पूरन मासी के चंद्रमा सी खूबसूरत गाँव भर में है कनेऊ बहू ऐसी। अरे, आपका बच्चा थोड़े ही है, बड़ो है, समझदार। बई की हाँ में हाँ मिलावे में भलाई है। असहमति जता के का कर लेते, वाकी बला से बैठे रहते अपने घर। पर आज भागो हो क्या हुआ? ऐसे असमय अनुसुईया की सुधियों से कलेजा भर आया। दैया, कोई कटार सी चलती है आत्मा में। जिज्जी भी क्या कहेंगी? जन्म जली, सगुन सात बेटे, बहू को देखकर सिहा नहीं रही। मनहूस सूरत बनाए डोल रही है। उसने धोती के छोर से आँखें पोंछ डाली। जिज्जी भूल गई अनुसुईया को। कुछ भी सही, कोख से जनी तो उन्होंने ही थी, पली तो उनके ही आँगन में। शायद पति के डर से मुँह भींचे हों। जीजा के सामने कौन ले सकता है अनुसुईया का नाम? कच्चा चबा जाएँगे। द्वार की ध्वजा बदल चुकी है। शामियाने में वर वधु के लिए दो महाराजा कुर्सियाँ, लाल मखमल से जड़ी हुई सुनहरी हत्थों वाली, सिंहासन की तरह डाल दी गईं। सामने कतारबद्ध कुर्सियाँ ही कुर्सियाँ, बगल वाले शामियाने में खाने का प्रबंध होगा। डोंगा प्लेटों का असबाब, विभिन्न मसालों की उठती महक से गाँव गमक उठा। लोग चकित थे। देखो, ठाकुर का दिल, बेटे की राजी में राजी, जी खोल कर खर्च किया है। कचहरी कोरट में ब्याह में फूटी पाई भी दहेज नहीं, अपने घर से लुटाकर ही तमाशा देख रहे हैं। माधो ठाकुर ने बाप दादों की बात रखी है। भले ही जमींदारी टूट गई, पर मजाल है कि नाक पर मक्खी बैठने दी हो। पंडाल भर गया, दूल्हा दुल्हन आ बैठे। औरतों के खड़े झुंड में घूंघटों के बीच वार्तालाप चल रहा था। सिया, जो लग रही है बहू, गुलाबी घाघरा चुनरी में दूध सी गोरी बहू, गहने कैसे खिल रहे हैं। सच्ची, सिया राम जी की जोड़ी लग रही है। लड़का ने खुद पसंद करी। रिश्तेदार, सगे संबंधी ऊँची स्टेज पर चढ़कर रुपया पैसा उपहार दे आए अपनी अपनी औकात के हिसाब से, और वर वधु के साथ फ़ोटो खिंचाए।
उसी सब की विशद चर्चा में लगे थे। अंत में माता पिता की बारी थी। पंडित जी की आवाज़ गूंजी, माधो ठाकुर साहब, आशीर्वाद दो, बुला लो जनान खाने से भी, लड़का बहू को असीसें। जिज्जी को भागों का ध्यान हो आया। घूंघट की ओट से इधर उधर निगाह दौड़ाई। ऐसे समय में भी ना जाने कहाँ काम में ही लगी होगी। संग चलती, बा के बेटा बहू नहीं है, हमारे सोवा के, और है ही कौन बिचारी को। जिज्जी को दिखी, दूर कोने में खड़ी, गंभीर मुद्रा बनाए किसी पाहुने से बातों में उलझ रही थी। ओ भौजाई, भागो को भेजिए जल्दी, वो ठाड़ी। जिज्जी कहती हुई रेशमी चादर संभालती पति के पीछे चली गई। स्टेज पर पहुंचकर ठाकुर ने दोनों हाथ बेटा बहू के शीशों पर रख दिया। फोटोग्राफर दौड़ा, ठाकुर साहब ऐसे ही ऐसे ही खड़े रहो। क्लिक क्लिक कैमरा चलने लगा कि ठीक उसी समय निशाना बांधा हुआ नुकीला पत्थर, विष बुझे बाणों की तरह नुकीले और धारदार पत्थर ही पत्थर, अचूक संधान, जैसे कोई बंदूक से गोली दाग रहा हो। नाक और चेहरे के कटावों से रक्त की तेज धारें छूटने लगीं। खानदानी शेरवानी रंग कर लाल हो गई। आसपास के लोग भी घायल हो रहे थे। भगदड़ मच गई। कोलाहल के बीच ठाकुर अचेत होकर कब के लुढ़क चुके थे। ठकुराइन विलाप करने लगी। अपने को बचाते तथा प्रक्षेपण की दिशा को अनुमानते हुए लोग उसी ओर दौड़ने लगे। गली मोहल्ला, घर बखरी सब छान लिए, कोना कोना खोजा, पर कोई नहीं। अंत में लाला की रोड़ी पत्थर से भरी छत से जो पकड़कर लाई गई, उसे देखते ही जिज्जी को गश आने लगा। भागो भागो चीखती चली आ रही थी विक्षिप्तों की तरह। ओह अधर्मी, अन्यायी ठाकुर माधो, आज बेटा बहू के स्वागत में मरे जा रहे हो तुम। खुशी में अस्पेर भर के गाँव जिवा रहे, आज आँखें मूंद लई, बेटा की गलती दिखाई नहीं दई तुम्हें। याद करो माधो, जे ही गलती तो मेरी अनुसुईया ने करी थी, बस जे ही। तैने जो शराबी जुआरी ढूंढो हतो, सो बा ने पसंद नहीं करो। मास्टर जी से प्रीत हती, हमें बताई हमारी बिटिया ने, भगवान के अगाई मंदिर में ब्याह करो हतो और फिर गर्भ। मास्टर आन बिरादरी हतो सो का भलो मानस हतो, और जा बहू, जा कि तुम आरती उतार रहे, जा कौन सी असल ठकुराइन की जाई है, जाते हिंदू तक नैया और चार महीना गर्भ।
माधो फिर आज दे दे बेटा को जहर, जैसे मेरी अनुसुईया को। वह चीखते चीखते धरती पर लुढ़क पड़ी, मगर खींचने वाले खींचते रहे, दूर तक। बाकी लोग अवाक, अवसन्न, एक दूसरे को उलझी हुई प्रश्नवाचक निगाहों से घूरते हुए धीरे धीरे फुसफुसाहटें उभरने लगी। उन सारी आवाजों के ऊपर रोदन में लिपटा हुआ ठकुराइन का स्वर तैरने लगा। भागो, सिर्रिन हो गई। आशा है कि आपको यह कहानी बहुत ही पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो एक लाइक करें, अपनों के साथ शेयर करें। नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करना ना भूलें, इससे मुझे प्रोत्साहन मिलता है। और अगर आप इसी तरह की मनोरंजक कहानियाँ सुनना चाहते हैं और इस चैनल पर नए हैं तो इससे जुड़ना ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलती हूँ एक नई कहानी या कविता के साथ। तब तक के लिए आप सभी का कहानी सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।